इंदौर जली की देपालपूर तहसील में एकी महौले के रहने वाले 23 लोग कुरुना संक्रमित पाए गए हैं जिसमें एकी परिवार के 13 लोग पॉजिटिफ निकले हैं नगर में संक्रमिन का आकड़ा 27 तक पहुच किया है देपालपूर SDM प्रतुल सिन्हा तहसीलतार बजरंग बहादूर स्वास्थ विभाग के टीम नगर परिशद CMO एवं पुलिस विभाग के आला अधिकारी सहित सभी वरिष्ट अधिकारी मौकी पर पहुचे एवं पूरे एडिया को सील कर कंटामिन्ट एडिया घोशित किया गया है वह संक्रमितों को इंदौर रेफर किया गया साथ ही संक्रमित परिवार के लोगों को हों क्वारंटाइंग किया गया नगर परिशद द्वारा आसपास के एडिया को भी सांटाइस किया जा रहा है साथ ही स्वास के नगरी एवं ग्रामीन शेत्रों में भी कुर्णा संक्रमित पाए गए हैं जिसके चलते ग्रामीन शेत्रों में भी दहशत का माहुल है और प्रशासम की चिंताई बड़ी हुई है देपालपूर से दीपक सेंग रिपोर्ट और पुरे जो तैसील छेत्र है बलकि अगर करें विकास खंड संपून एरिया में हम लोग लगातार सर्वे की कारवाई करा रहे हैं आगनवाडी कारी करता आसा कारी करता घर घर जाकर के लोगों से जान पिले रहे हैं यदि किसी भी व्यक्ति में सर्दी खांसी के लक्षन ब कर आई थी और वो तीन व्यक्ति पॉजिटिव आये थे उसके बाद उसी परिवार में हमने पूरे की सैंपलिंग कर आये थी सभी लोगों की और आज 23 लोग उनमें से पॉजिटिव आये हैं जिनको आज हम लोगों ने वस्पिटलाइजेशन कर आये हैं आगे भी हम लोग स कर दो.